एक आदमी की सनक और बॉखलाहट ने देश को सकगार पर लाकर आज खड़ा कर दिया है कि हमारी पहचान पर सवान उठ रहा है हमारे नाम पर फबतिया कसी जा नहीं है सोशल मीडिया में और मीडिया में जोक्स चल रहे हैं चुटकुले बनाए जा रहे हैं इंडिया और भारत को लेकर यह आपकी सनक और आपकी नफरत का नतीजा है मुझे पता है कि आप इंडिया से डरते हैं मुझे पता है कि आप अपने विपक्ष से नफरत करते हैं लेकिन हमसे नफरत करने करते तो आप दुश्मनी देश से निभाने लगे इस देश को हम लोग अपनी मा किरते हैं और मा के नाम के साथ खिलवान कौन करता है आपने तो वो दुशकर्म भी करके दिखा दिया इस देश में एक समविधान है और इस समविधान के आर्टिकल वन ने हमें पहचान दिये भारत की हमें पहचान दिये इंडिया की और आपके ये जो कुछसित प्रयास है हमारी पहचान के साथ खिलवार करने का वो असल में समविधान को बदल लेके आपके दुशकर्म का नतीजा है आप चाहते हैं कि आप बाबा साहिब का बनाया हुआ ये समविधान बदल दीजिए लेकिन ऐसा हो नहीं पाएगा क्योंकि आप भी जानते हैं और मैं भी जानती हूँ क्योंकि राजसमा में आपके पास दोती हाई बहुमत नहीं है तो आप समविधान बदल नहीं पाएगे तो यो शगूपा क्यों छोड़ा गया ये शगूपा इसलिए छोड़ा गया जिससे आपके भक्त और आपका चरण चुम्बक मीडिया इसी पर डिबेट करता रहे वो अडानी के महा स्कैम पर आपसे सवाल न पुछे महिंगाई पर चर्चा न करे बेरोजगारी पर बात न करे आर्थी का समानिता पर बात न करे आज भी जलते हुए मणीपुर पर सवाल न उठाए इसलिए आप लेह रहे कर एक एक शगूफा छोड़ते रहते हैं लेकिन क्योंकि आपने भारत और इंडिया का शगूफा छोड़ी दिया है तो दो चार बाते कह देती हूँ सो रुपए का पेट्रोल इंडिया भी खरीद रहा है तो सोही रुपए का पेट्रोल भारत भी खरीद रहा है आटे पर GST आपने इंडिया के लिए भी लगाई है और भारत के लिए भी लगाई है बेरोजगारी से इस देश का युबा इंडिया में भी जूज रहा है और अडानी के आपके नाख के नीचे पनकते हुए महाग उटाले पर इंडिया भी सवाल उठाता है और भारत भी आपसे जवाब चाहता है तो सबसे पहले तो विभाजन की नफरत की इस राजनीती से निकल ये अपनी सनक अपनी बॉखलाहट छोड़िये और कृपिया करके ये हाँ जोड़कर करवध निवेदा नयाब से इस देश को अपनी बनाई हुई महंगाई से अपनी बनाई हुई बेरोजगारी से अपनी लगाई हुई नफरत की आग से अपनी बनाई हुई आर्थी का समानता से अपने बनाई हुई अदानी के महाग उटाले से बक्ष दीजिए इंडिया और भारत दोनों को और आप किस से मुकाबला करने चले हैं आप इंडिया बनाम भारत कर गेगा अरे हम वो लोग हैं जहां पर हमारे नेता ने 4000 किलो मीटर इस देश के पैदल नाप दिये कन्या कुमारी से कश्मीर जिससे की भारत जुड़ा रहे भारत जुड़ो यात्रा आपको जवाब है आप आपकी नफरत और आपकी कुछसित राजनीती का और जब हम कहते हैं जुड़ेगा भारत और जीतेगा इंडिया तो आपकी बॉखलाहट आपकी घबराहट स्वाभाविक है भारत माता भी हमारी है इंडिया भी हमारा है क्योंकि आप लोगों ने और आपके पूर्बजों ने तो ना इंडियन इंडिपेंडेंस की वार लड़ी और ना भारत की स्वाधीनता संग्राम में धेले का योगदान किया आप तब भी अंग्रेजों के साथ खड़े थे और तब भी कंस्पिरसी करते थे आज भी इस देश के 140 करोण लोगों के खिलाफ आपके ये जो प्र जिसके दिल में अपने देश के लिए प्यार है जिसका दिल इस देश के लिए धड़कता है उसको आप किसी भी नाम से बुलाईए उसका दिल उसका जमीर हिंडुस्तान के लिए है इंडिया के लिए है भारत के लिए है और ये असलियत ना आप समझ सकते हैं ना बदल सकते हैं क्योंकि आप एक घबराई बॉकलाई डरे हुए और सन की ताना शाह से जादा अब कुछ नहीं रहे गए